आप सभी साथियों का इस वीडियो में एक बार पुनः स्वागत है। दोस्तों, आप जानते हैं कि चौरानवे दिनों का मध्याह्न भोजन योजना के अंतर्गत खाद्यान्न और कन्वर्जन कास्ट अभिभावकों या बच्चों को देने के आदेश आ चुके हैं। इस बात से आप भली भांति अवगत हो चुके होंगे। ऐसे में दोस्तों, एक बार और पुनः एक कैलकुलेटर आपके पास लेके आया हूं और ये कैलकुलेटर चौरानवे दिनों की गणना करेगा जो कि आपको आदेश दिया गया है। क्योंकि हमारे विद्यालय में जो बच्चों का नामांकन होता है वो अलग-अलग तिथियों में होता है और ऐसे में अलग-अलग उनके कन्वर्जन कास्ट और खाद्यान्न की मात्रा निकालना थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन इस कैलकुलेटर से दोस्तों आप सेकेंडों में इस कार्य को कर पाएंगे। आइए देखते हैं कि यह कैलकुलेटर किस प्रकार से कार्य करता है और ये कैलकुलेटर आपके मोबाइल में कैसे पहुंचेगा। आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अब आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे वो कैलकुलेटर आपके सामने आ चुका है और ये परिषदीय विद्यालय हेतु काफ़ी उपयोगी है। दोस्तों यहाँ हमने आपको बात की थी चौरानवे विद्यालय दिवस की, तो ये चौरानवे विद्यालय दिवस के हिसाब से ही इसे तैयार किया गया है। और ये जो चौरानवे दिवस है दोस्तों वो 24 मार्च 2021 से 31 अगस्त 2021 तक की गणना आसानी से इस कैलकुलेटर से आप कर सकते हैं। आइए अब देखते हैं ये किस प्रकार से कार्य करता है। यहाँ पे दो विकल्प दिख रहे हैं, विकल्प चुने और गो का। तो सबसे पहले आप विकल्प चुने पे क्लिक करेंगे। चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आपके सामने आएगा। अगर आपका विद्यालय प्राथमिक स्तर का है तो इसे सेलेक्ट करेंगे, उच्च प्राथमिक स्तर का है तो इसे सेलेक्ट करेंगे। चलिए हम प्राथमिक स्तर को यहाँ सेलेक्ट करते हैं। हमने सेलेक्ट कर लिया दोस्तों और सेलेक्ट करने के बाद सिंपली हमको गो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। हमने इस पे क्लिक कर दिया और क्लिक करने के बाद रिजल्ट आप सामने देख सकते हैं। दोस्तों जब आप इस पेज पे आएंगे तो मात्र आपको तीन कार्य करना है। पहला तो छात्र का जो नामांकन है वो किस डेट में आपने किया है, यहाँ से डेट सेलेक्ट कर लेंगे और किस मंथ में आपने नामांकन किया है वो मंथ यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। और तीसरा जो लास्ट काम करना है वो कैलकुलेट पे क्लिक कर देंगे तो आपका रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों उदाहरण स्वरूप हम करते हैं। यहाँ हम सबसे पहले डेट सेलेक्ट करते हैं, 24 की जगह पे कुछ और ले लेते हैं, हम मान लीजिए 28 तारीख ले लेते हैं। इसके अलावा मंथ हम सेलेक्ट करते हैं, मार्च की जगह पे हम अप्रैल मंथ को ले लेते हैं, हमने अप्रैल को सेलेक्ट कर लिया है। और यहाँ पे ईयर वही रहेगा क्योंकि ये सिर्फ 2021 का ही डाटा है तो इसे सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको सिंपली कैलकुलेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, रिजल्ट आपके सामने आएगा। चलिए हम कैलकुलेट पे क्लिक कर दिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों रिजल्ट आपके सामने आ चुका है। इसके नीचे देख सकते हैं आप, यहाँ उक्त छात्र छात्रा है तो कुल कार्य दिवस 68 दिन हो रहा है और गेहूं कितना है 2.3 किलोग्राम है, चावल की मात्रा 4.5 किलोग्राम और कुल खाद्यान्न इनको 6.8 किलोग्राम बनते हैं। इस तरह से रेड कलर में आप नीचे देख सकते हैं कन्वर्जन कास्ट इनका बनता है तीन सौ सैंतीस रुपये छियानवे पैसे। तो इस तरह से किसी भी बच्चे का यहाँ पे आप डेट और मंथ डाल के और कैलकुलेट पे क्लिक कर देंगे तो इस तरह से उसका सारा विवरण आपके सामने आ जाएगा और आपको कैलकुलेट करके अपनी सूची तैयार करने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। आइए एक और उदाहरण दिखा देते हैं। यहीं पे आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे 28 की जगह पे हम कोई और डेट ले लेते हैं, मान लीजिए हमने 31 ले लिया।
यहाँ पे अप्रैल महीना है, यहाँ पे हम जुलाई ले लेते हैं और जुलाई के बाद कैलकुलेट पे हम क्लिक करते हैं। तो जैसे ही हम कैलकुलेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ डाटा बदल चुका है, नीचे की तरफ आप देख सकते हैं आसानी से। यहाँ कुल कार्य दिवस 24 दिन होता है, गेहूं की मात्रा 0.7 किलोग्राम बनता है, चावल की मात्रा 1.7 किलोग्राम और कुल खाद्यान्न 2.4 किलोग्राम। कन्वर्जन कास्ट इनका होता है एक सौ उन्नीस रुपये अट्ठाईस पैसे। तो इस तरह से दोस्तों चुटकियों में आप इस कार्य को आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा, लेकिन उससे पूर्व मैं आपको बता दूं कि ये ऐप आपके मोबाइल में कैसे जाएगा। तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मैं इसका लिंक दे दे रहा हूं, उस लिंक को क्लिक करके डायरेक्ट आप इस कैलकुलेटर को ओपन कर सकते हैं और अपने कार्य को बड़ी ही सुगमता से कर सकते हैं। तो अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।